नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। नई सरकार बनने के बाद लाडली बहना योजना की पहली किस्त बुधवार को जारी होगी। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव एक करोड़ उनतीस लाख लाडली बहनों के खातों में पंद्रह सौ छिहत्तर करोड़ इकसठ लाख रुपए ट्रांसफर करेंगे। राजधानी के कुशाभाऊ ठाकरे कन्वेंशन सेंटर में राज्य स्तरीय कार्यक्रम आयोजित किया गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव बुधवार से ही मध्य प्रदेश में 15 जनवरी 2024 तक मनाए जाने वाले महिला सशक्तिकरण सप्ताह की शुरुआत भी करेंगे। पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा, आज 10 तारीख है। मध्य प्रदेश की मेरी लाडली बहनों, आज लाडली बहना दिवस है और आज ही आपके खाते में फिर 1250 रुपये आने वाले हैं। मेरे लिए सारी बहनें देवी का रूप हैं और महिला सशक्तिकरण मेरे जीवन का मिशन है। अब लाडली बहनें लखपति बहनें बने, मैं इसके अभियान में जुटूंगा। शिवराज ने कहा, मैं हमारे मुख्यमंत्री मोहन यादव जी को और उनकी पूरी टीम को धन्यवाद और बधाई देता हूं कि योजना निरंतर जारी रहेगी। मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार मां, बहन और बेटी के जन कल्याण में जुटी रहेगी। शिवराज ने सोशल मीडिया पोस्ट भी की। उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर लिखा, लाडली बहनों, आपके आत्मसम्मान, खुशियों और सपनों के लिए जो किस्त आपके खाते में आती है वो आज एक बार फिर आपके खातों में डाली जाएगी। मेरी बहनों के जीवन में खुशियों का सूरज हमेशा चमकता रहे, यही कामना है और इसके लिए मैं जीवन पर्यंत प्रयास करता रहूंगा। तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पिछले साल अपने जन्मदिन पर 5 मार्च को भोपाल के जम्बूरी मैदान में रिमोट के जरिए लाडली बहना योजना लॉन्च की थी। रिमोट से योजना का थीम सॉन्ग भी लॉन्च किया था। शिवराज भाषण के दौरान घुटनों के बल बैठ गए, महिलाओं को प्रणाम करते हुए कहा, अभी तक मैं बेटियों की पूजा करता था, लेकिन बहनों में भी मैं माँ दुर्गा, लक्ष्मी और सरस्वती को देखता हूँ। बहनों की सेवा कर मेरा मुख्यमंत्री बनना और मानव जीवन सफल और सार्थक हो गया। सीएम ने घोषणा करते हुए कहा था, एक लाडली बहना सेना भी बनाएंगे, गड़बड़ करने वालों को ठीक कर देंगे। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।